मैं जब गर्मियों की छुट्टियों में मौसी के घर जाती तो मौसी हर रात मेरी नाभि में तेल लगाती और कहती कि इससे तुम्हारे सर के बाल लंबे होंगे। तेल लगाते ही मुझे नींद आ जाती और जब आधी रात को आँख खुलती तो मौसी का बेटा मेरे पाँव वाली साइड पर बैठा रो रो कर कह रहा होता कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने ये गुनाह माँ के कहने पर किया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक रात मैंने वो तेल लगाया, कुछ देर गुजरी थी कि मैं मैं पिता की एकलौती बेटी थी। मेरी माँ मेरे बचपन में ही गुजर चुकी थी। मैं अकेली थी। घर में पिता के सिवा मेरा कोई ना था और पिता के बाद अगर कोई मेरा अपना था तो वो मेरी मौसी थी, जो मुझसे बहुत ही मोहब्बत करती थी। अपने बच्चों से बढ़कर वो मुझे चाहती थी। अक्सर मौसी को छेड़ती थी कि वो मुझसे ज़्यादा प्यार ज़रूर किसी लालच में करती हैं, जिस पर मौसी नाराज़ हो जाती और कहती कि मेरी मोहब्बत को तुम क्या समझ बैठी हो। तो मैं फ़ौरन मौसी से माफ़ी मांग लेती, क्योंकि मौसी भी जानती थी कि मैं इनको तंग करती हूँ तो वो ज़्यादा गुस्सा ना होती थी। मैं बड़ी मेहनत से इनको मनाती थी। मेरे पिता काफ़ी अमीर थे। इनकी फैक्ट्री थी जिसमें उन्होंने बहुत सारे मुलाजिम भी रखे हुए थे। मैं अक्सर छुट्टियों में मौसी के घर जाती थी। छुट्टियाँ गुजारने के बाद घर वापस आती। अब की बार भी मैंने पिता से ज़िद बांधी हुई थी कि मैं इस बार भी छुट्टियाँ गुजारने मौसी के घर जाऊँगी, मगर पिता नहीं मान रहे थे। मैंने हर मुमकिन कोशिश कर ली थी पिता को मनाने की, मगर वो थे कि मान ही नहीं रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि पिता ऐसा क्यों कर रहे थे। पहले तो वो मेरी थोड़ी सी ज़िद पर मान जाते थे, अब तो वो मौसी का नाम लेते हुए भी मुझे गुस्सा करना शुरू कर देते थे। मैंने ज़्यादा ज़िद की तो कहने लगे कि बस खामोश रहो। मैंने कहा ना कि तुम इस दफ़ा कहीं भी नहीं जाओगी तो नहीं जाओगी। अब मैं तुम्हारे मुँह से मौसी का नाम ना सुनूं। ये ना हो अब की बार मुझे तुम्हें समझाने के लिए कोई और तरीका अपनाना पड़े। पिता मेरी ज़िद पर अचानक ही भड़क उठे थे। मैं मौके की तरह से पिता की सूरत देख रही थी। आखिर ऐसा भी क्या हो गया था जो पिता इस कदर गुस्से में आ गए थे। इनकी बातों से ऐसा लग रहा था जैसे मैंने मौसी के घर जाने की बात ना की हो, बल्कि कोई गुनाह कर बैठी हूँ। मुझे पिता का बर्ताव की वजह समझ नहीं आई थी, इसीलिए मैंने वजह जानने के लिए पिता से पूछा तो पिता इसमें ज़िद की क्या बात है, मुझे जानना है। हर बार तो जाती हूँ ना, अब की बार ऐसे क्या है जो आप वहाँ का नाम लेने पर नाराज़गी दिखा रहे हैं। मैं भी पिता के सामने डटकर खड़ी हो गई थी। मैं इकलौती थी, इसीलिए पिता मुझे कुछ भी नहीं कहते थे और मैं भी इसका भरपूर फ़ायदा उठाती थी।
अब भी मैं ऐसा ही कर रही थी, लेकिन मुझे मौसी के इस छोटे से घर में मज़ा आता था। वहाँ मेरा वक्त अच्छा गुजर जाता था। तुम बात नहीं समझ रही हो, पहले की बात और थी और अब की बात और है। पिता ने मुझे ज़िद पर अटके देखा तो गुस्से के बजाय नरमी से समझाना चाहा। मुझे भी तो बताएँ, पहले में और अब में क्या फ़र्क है? मैं दोनों बाजू सीने पर बांधकर इनके सामने खड़ी थी, बोली थी, जिस पर पिता ने मुझे गुस्से से देखा था। बेटा, पहले तुम छोटी थी और तुम्हारी मौसी के बच्चे भी छोटे थे, मगर अब सब बड़े हो गए हैं। आजकल तो हालात चल रहे हैं, मैं इन पे खौफज़दा रहता हूँ। मुझे अपने साए पर भी भरोसा नहीं है। जब मैं जाऊँगा तब तुम मेरे साथ चली जाना, लेकिन अब यूँ अकेले नहीं जा सकती तुम। और वैसे भी वो लोग इतने भी अच्छे हालत से नहीं गुजर रहे हैं तुम्हारी देखभाल कर सके। दौलत हमारे पास है, इनके पास नहीं है, इसीलिए दूसरों पर बोझ नहीं बनना चाहते। अब तुम बच्ची नहीं हो, समझदार हो। लोगों पर इतना अंधा भरोसा करना अच्छी बात नहीं है। वो तुम्हारी मौसी हैं, तुमसे मोहब्बत करती हैं, लेकिन मर्दों की फितरत से तुम अभी वाकिफ़ नहीं हो, इसीलिए अच्छा नहीं लगता यूँ किसी के घर जाकर रहना। पिता ने मुझे एक बार फिर से प्यार से समझाया था, मगर मैं ज़िद्दी से इनके सामने खड़ी रही थी। तो क्या बड़े होने से रिश्ते बदल जाते हैं? रिश्ते तो वही रहते हैं ना। अब आप इतना ना सोचें। मौसी बहुत ही गरीब थी और मुझसे मोहब्बत करती थी, मुझे भी इनसे मोहब्बत है। पिता प्लीज़, मैंने कोई गलत फरमाइश तो नहीं की है जो आप इस तरह मुझ पर रोक टोक कर रहे हैं? मैंने इसके पास बैठकर अपने बाजू से पिता के गले में डालते हुए कहा तो पिता ने जैसे मेरे सामने हथियार डाल दिए थे और मुझे जाने की इजाज़त दे दी थी। मैं पिता इजाज़त देने पर खुशी से उछलती कूदती अपने कमरे में आकर जाने की तैयारियाँ करने लगी। इस दौरान मेरे पिता कमरे में आकर फ़िक्रमंद से मेरे पास बैठे मुझे देख रहे थे, मगर मैं पिता की फ़िक्र ना समझते हुए अपनी खुशी में मगन अपनी चीज़ें पैक कर रही थी। फिर कुछ देर बाद पिता ने अपने मुलाजिम से कहा और वहाँ मुझे मौसी के घर ले गए। जाने की खुशी ने मुझे निखार दिया था। मैं हंसती मुस्कुराती मौसी के घर की तरफ रवाना हो गई। जब मौसी के घर पहुँची तो मेरी मौसी बेचैनी से मेरा इंतज़ार करती दरवाजे के पास ही खड़ी थी। मुझे अपनी मौसी की ये आदत बहुत ही अच्छी लगती थी। वो मेरा इंतज़ार बहुत ही बेसब्री से करती थी। जब मैं गाड़ी से उतरकर उनके घर की तरफ बढ़ी तो मेरी मौसी ने मुझे बड़े प्यार से अपने गले लगाया और मेरा माथा चूमते हुए मुझे अपने साथ घर के अंदर ले गईं। सभी मुझसे बड़ी ही गर्मजोशी से मिले थे। मैं उनका इस कदर प्यार देखकर खुश हो गई थी। मुझे इसीलिए तो यहाँ आना इतना पसंद था। कितने खुश थे वो सब और पिता ना जाने क्या क्या सोचते फिरते हैं। मैं बेसब्री से तुम्हारे आने का इंतज़ार कर रहा था। मेरे बैठते ही मेरे मौसा ने मेरे सर पर हाथ रखते हुए मुस्कुरा कर कहा तो मैं भी जवाब में मुस्कुरा दी। मेरी मौसी के दो बच्चे थे, एक बेटी और एक बेटा। बेटी की शादी हो चुकी थी और बेटा अभी कुंवारा था। मौसी ने खाने मेरी पसंद के ही बनाया था। मुझे बड़ी खुशी हुई थी मेज़ पर अपनी पसंद का खाना देखकर। खाना खाने के बाद मैं मौसी के साथ अपने कमरे में आई और अपने कपड़े निकाल कर बदलने लगी। जब मौसी कमरे में आई थी, मुझे बेड पर खामोश बैठा देखकर मौसी ने फ़िक्रमंद से पूछा था, कमरा अच्छा नहीं है क्या? ऐसी कोई बात नहीं है, बस ऐसे ही थक गई हूँ इसीलिए शायद मैंने मौसी को देखकर मुस्कुराकर जवाब दिया तो मेरे पास ही बैठ गई। हाँ, सफ़र भी इतना ज़्यादा था ना, इसीलिए थक गई होंगी। चलो लेट जाओ, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाकर लाती हूँ, फिर तुम्हारी नाभि में तेल लगा देती हूँ, तुम्हें अच्छा लगेगा। मौसी मुझे नरमी और प्यार से कहकर चली गई थी। इसके जाने के बाद मैं आराम से लेट गई थी और अपनी कमर सीधी करने लगी। मैं सोच रही थी अगर पिता इस वक्त मौसी के यूँ मेरे लिए मोहब्बत देखते तो मेरी किस्मत पर खुश होते। न जाने उनको अजीब किस्म के वहम क्यों हो गए हैं। मैं सोचों में ही गुम थी जब कुछ देर बाद मौसी हाथ में चाय का कप लिए कमरे में दाखिल हुई तब मैं हल्की सी नींद में जा चुकी थी। हालाँकि आवाज़ पर मैं सीधी होकर बैठ गई और इनको देखकर मुस्कुरा दी। तुम्हारे पिता नाराज़ तो नहीं हुए यहाँ आने को लेकर? मौसी ने मुझे चाय पीते देखकर आहिस्ते से पूछा था तो मैं इन्हें देखकर शर्मिंदगी से सर झुका गई। अब आखिर मैं इनको क्या बता कि पिता मुझे यहाँ आने ही नहीं दे रहे थे और आज मैं जिस तरह यहाँ आई हूँ ये मैं ही जानती हूँ, पर मौसी को मैं ये सब नहीं बता सकी, इसीलिए इसके सामने मैं सर झुका गई थी और जल्दी से बात बदल दी मैंने। मौसी पिता ने क्या कहना था? इनकी इजाज़त के साथ ही यहाँ आई हूँ ना, वरना आपको क्या लगता है अगर पिता इजाज़त ना देते तो मैं यहाँ आती? वैसे मौसी आप भी अजीब किस्म की बातें कर रही हैं। अब मुझे कभी यहाँ आने के लिए नहीं रोक सकते। आप हैं इतनी अच्छी। मैंने बात का रुख तो मोड़ लिया था लेकिन दिल में ख्याल आया था कि पिता का मुझे यहाँ ना आने देना और मौसी का आज पहली बार ये सवाल पूछना, क्या कोई ऐसी बात थी जो पिता और मौसी के दरमियान हुई थी जिसका मुझे मालूम नहीं था? मैंने चाय ख़त्म की और कप सामने मेज़ पर रखकर सर झुकाकर शर्मिंदगी से झूठ बोला था, अब इनको क्या बताती कि पिता कितना भड़क रहे थे मेरे यहाँ आने पर। मेरे झूठ पर मेरी मौसी का चेहरा खुशी से चमक उठा था। मैं नहीं जानती थी कि पिता मुझे क्यों रोक रहे थे, मगर। मैं ये बात मौसी को बताकर उनका दिल नहीं दुखाना चाहती थी। लेकिन मैं अब बच्ची तो नहीं रही थी, अब समझदार थी। मुझे कुछ तो अजीब लग रहा था, लेकिन वो क्या था, मैं समझने से कासिर थी। मुझे यहाँ आए हुए दूसरा दिन था जब मेरी मौसी मेरे कमरे में आई और इनके हाथ में तेल था। वो तेल लिए मेरे पास आ गई और बोली, बेटा तुम्हारी नाभि में तेल लगा दूँ। मैंने हैरत से मौसी को देखा, अभी कल ही तो लगाया था उन्होंने तेल। मैं इतनी थकी हुई थी, मुझे तो लगा थकान दूर करने के लिए मौसी ने लगाया है, लेकिन आज तो थकान नहीं थी, फिर ये सब क्यों? मैंने दिल में सोचा था और पूछा, ये किस लिए? मौसी मेरे सवाल पर मौसी धीमे से मुस्कुरा दी और बोली, बेटा इस तेल से तुम्हारे बाल लंबे होंगे और नींद भी अच्छी आएगी। मैं खामोशी से मौसी के सामने लेट गई और मौसी ने तेल लगा दिया। इसके बाद मैं जल्द ही नींद की गहराई में जा चुकी थी। अब ऐसा रोज़ रोज़ होने लगा था। तेल लगाते ही मैं गहरी नींद में डूब जाती और मुझे कोई होश न रहता। ये सिलसिला काफ़ी रातों तक चलता रहा था। अब मौसी रोज़ रोज़ को मेरे नाभि में तेल लगाती, लेकिन अजीब बात ये थी कि रात में जब मैं आँख खोलती तो मेरे पाँव वाली साइड पर मौसी का बेटा बैठा होता। मैं एक रोज़ तो इसे देखकर हैरान ही हो गई थी, लेकिन मैंने पहले तो इसकी बात को ज़्यादा अहमियत ना दी थी, मगर जब हर रोज़ रात को ऐसा होने लगा तो मेरा माथा ठनक गया था। मेरे दिल में एक खौफ सा बैठ गया था। मुझे अब अपनी इज्जत की फ़िक्र बढ़ गई थी। इस रात मैं जब होश में आई तो मौसी का बेटा बोल रहा था, मुझे माफ़ कर दो, मैंने ये सब माँ के कहने पर किया है। मैं ये सब करना नहीं चाहता था। मुझे समझ नहीं आ रहा था आखिर इसकी इस बात का मतलब क्या है। ये बात मेरे दिमाग में जैसे छप सी गई थी। सुबह जब मैं उठी तो मेरा सर और शरीर दर्द से कर्रा रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ क्या हुआ है। सोच सोच कर जब थक गई तो अपना सर पकड़ लिया। अब मुझे पिता की कही बातों की समझ आने लगी थी। पता नहीं ये सब वहम था या मेरे दिमाग का फितूर, लेकिन अब इस राज में पर्दा तो उठाना ही था और इस राज को जानने की शुरुआत मैंने अपनी मौसी से ही की थी, क्योंकि इसके बेटे के मुँह से वो अल्फाज सुनकर मेरे ये सब माँ के कहने पर किया है। मैं अजीब सी कैफियत का शिकार हो गई थी। क्या जो मुझे नज़र आ रहा था वो सब धोखा था या यही हकीकत थी जिसे मैं मानने को तैयार न थी।
वाकई इतनी मोहब्बत करने वाली मौसी कुछ गलत सोच सकती है? नहीं, ज़रूर कोई और वजह है। मैं उलझन का शिकार हो चुकी थी। क्या हुआ मेरा बच्चा इतना उदास क्यों बैठा है, सब ठीक तो है ना? अगर कोई बात परेशान कर रही है तो बता दो, बताने से दिल हल्का होता है। मैं छत पर खामोशी से बैठी अपने साथ होने वाले वाक़याओं को सोच रही थी जब मेरी मौसी छत पर आई और मेरे पास बैठकर बड़े प्यार से लाड से मेरे सर पर हाथ रखते हुए शायद उन्होंने मेरी चुप्पी से बहुत ही कुछ ख़ास कर लिया था। मैं सोच रही थी कि इनको मेरी इतनी फ़िक्र है, वो मुझसे इतना प्यार करती हैं, भला वो मेरे साथ कुछ गलत कैसे कर सकती थी। मैंने अपने सोचों को दूर किया और मौसी को देखा। बस वैसे ही आज मौसम अच्छा है तो मैंने सोचा कि कुछ देर छत पर जाकर मौसम का आनंद ले लूँ। मैंने मौसी का हाथ पकड़ा और आहिस्ते से दबाते हुए जैसे उनका रुका हुआ मैंने महसूस किया था कि इनके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट बिखर गई थी। मैंने खामोशी से इनके चेहरे से उतार चढ़ाव को देखती अटक गई। थोड़ी देर बाद मौसी वे उठकर नीचे चली गईं और मेरे सोचने का सिलसिला ऐसे ख़त्म हो गया। मैं ना चाहते हुए भी नहीं जाऊंगी, मौसी मेरी नाभि में तेल डाल देंगी। उसके बाद मैं सोने चली जाती हूँ। सोच सोच कर पागल होने को थी। एक दिल किया कि घर वापस चली जाऊँ। पिता ने भी फ़ोन किया था लेकिन अब मैं हकीकत जानना चाहती थी इसीलिए जाने का इरादा कर दिया और सोचने लगी कि अब मैं क्या करूँ और कैसे पता करूँ कि मौसी के बाद इसका बेटा कमरे में आकर मेरे साथ क्या करता था रात के इस वक्त और इसकी बात का क्या मकसद था। रोज़ कहता था अगर मौसी से कुछ कहती तो बदनामी मेरी भी होती, इसीलिए ख्वाब को इनको कुछ ना कहती। मेरी सोच से भटक भटक कर रात वाले वाक़यों पर जा रही थी और मैं अपनी जगह से उठी और आहिस्ता से चलती छत से नीचे चली आई। जब मैं छत से उतरकर अपने कमरे की तरफ जा रही थी तो सामने से मौसी का बेटा आता हुआ नज़र आया था। इसकी नज़र जैसे ही मुझ पर पड़ी इसकी नज़र झुक गई तो वो मेरे पास से गुज़र कर मगर इसने मेरी तरफ देखा तक ना था। इसकी इस हरकत पर मैं और उलझ गई थी। रात को मेरे कमरे में आने वाला वे शख्स सारा दिन सामने न आता और अगर आ जाता तो नज़रें झुका लेता जैसे कोई गुनाह कर बैठा हो। आखिर ये सब क्या माजरा था, ये मेरे साथ क्या हुआ, मुझे समझ नहीं आ रहा था। अपने दुखते सर को दबाते हुए वहीं बैठ गई थी। इतना सोचने के बाद भी मुझे एक भी बात समझ नहीं आ रही थी।
मैं हौसला करती अपने कमरे में आई। मैंने वहीं बैठे बैठे एक मंसूबा तैयार किया था। अमल करने के लिए रात का इंतज़ार करने लगी। शाम हुई तो मैं नहा धोकर ताजगी होती कमरे से बाहर आई तो घर के सब व्यक्तियों बाहर बैठे खाना खाने की तैयारी कर रहे थे। मुझे आता देखकर मेरे मौसा ने मुस्कुराकर कहा, आओ बेटी। मैं चलती हुई मौसी के पास वाली कुर्सी पर बैठ गई थी। आज मैंने हमेशा की तरह मेज पर खाना लगाने में मौसी की मदद नहीं की थी, बल्कि खामोशी से बैठ गई थी। मुझे अब लगने लगा था कि मौसी का बेटा मेरी इज्जत का लुटेरा है। मुझे इस शख्स को देखते ही गुस्सा आ जाया करता था, मगर मैं वे चेहरे पर मुस्कान लिए बैठी थी। मैं एक बार समझ गई थी कि अब समझदारी से काम ले करके मुझे सच तक पहुँचना था, इसीलिए मुझे इन सबके साथ अच्छा ही बनकर रहना था। मेरा खाना खाने का थोड़ा सा भी दिल नहीं किया था, मगर सबको दिखाने के लिए पूरे दिल से खाना खाने लगी थी। बेटा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना, मतलब कोई चक्कर वगैरह तो नहीं आ रहे? मैंने अभी पहला निवाला ही मुंह में रखा था जब मौसी ने मेरे पास बैठते हुए रागादारी से अंदाज में पूछा था। मैं जो अपने ध्यान में खाना खा रही थी, मौसी की बात नासमझी से उनको देखने लगी थी। मुझे उनकी बात का मतलब ही समझ नहीं आया था, इसीलिए मौसी से पूछ लिया, क्या मतलब है मौसी, मेरी तबीयत को क्या होना था भला? मेरी आवाज़ इतनी ऊंची थी कि पास बैठे मौसा और उनका बेटा सुन लेते। इतनी ज़ोर से बोलने पर मौसी सकपका गई थी और घबराकर अपने बेटे और शौहर की तरफ देखा, मगर वे खाना खाने में मगन थे। इस पर मौसी ने शुक्र का सांस लिया था, नहीं बेटा, मेरा मतलब था कि कल से तुमने ठीक से खाना नहीं खाया था, इसीलिए कमज़ोरी से चक्कर तो नहीं आ रहे थे? हालांकि लहजे में लड़खड़ाहट से मुझे मामला गड़बड़ लग रहा था। नहीं मौसी, मैं बस ठीक हूँ। सुबह शरीर सर दर्द हुआ था, वे भी अब ठीक है। और खाना खाकर अपने कमरे में चली आई। मैं अब मौसी का इंतज़ार करने लगी थी। कुछ देर ही हुए थे कि मौसी ने दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई और सीधा मेरे पास आकर रुकी थी। मौसी ने मेरी नाभि में तेल लगाया और खामोशी से मेरे कमरे से निकल गई। इसके जाते ही मैंने जल्दी से अपनी नाभि पर लगा तेल साफ किया, पर बड़ी मुश्किल से खुद को संभालना था, मगर संभालते हुए भी मैं बेड पर गिर गई। दोबारा मुझे जब होश आया, वही मंजर था आंखों के सामने जो इतनी रातों से नज़र आ रहा था। मैंने अपने योजना की विफलता के लिए मन ही मन स्वयं को कोसा था। मुझे मौसी के जाने का इंतज़ार ही नहीं करना चाहिए था। जब से चुपके से साफ कर देते तो ये नौबत ना आती और मैं सारा सच जान जाती, मगर अब क्या हो सकता था। मैंने मौसी के बेटे से कुछ पूछना चाहा, लेकिन वे कुछ ना बोला, बस अपने।
वही फ़िफ़ारे दोहराता रहा और चला गया। मैं खामोशी से बैठ गई और अब मैंने एक और तरीका सोचा था सच जानने का। मैंने सारा दिन बेचैनी में गुज़ारा था। मुझे रात का बेसब्री से इंतज़ार था। अब की बार मैंने ऐसा मंसूबा तैयार किया था जिसके फेल होने का कोई चांस ही नहीं था। खाना खाने के बाद मैं हमेशा की तरह उठी और कमरे में आ गई। रात काफ़ी हो गई थी। मौसी जैसे ही कमरे में तेल लाई, पीछे से मौसा की आवाज़ पर मैंने उनके हाथ से तेल की शीशी लेते हुए खुश दिल से कहा कि मौसी मैं तेल लगा लेती हूँ, आप जाएँ वरना मौसा पर गुस्सा करेंगे। मेरी बात सुनकर मौसी ने बड़ी मिन्नतों के बाद मुझे वे तेल की शीशी पकड़ा दी थी। अभी लगा लो, ठीक है, बाल देखो पहले से भी काफ़ी अच्छे हो गए हैं। वैसे भी भाई साहब अब तुम्हें वापस बुलाना चाहते थे, मगर चाय से पहले काम हो जाएँगे तो अच्छा है। वे अजीब अंदाज़ की बातें करती हुई जा चुकी थी। मैंने मौका पाते ही तेल वाली शीशी से तेल निकालकर इसे दूसरे तेल में बदल दिया और भागकर बेड पर लेट गई। कुछ ही पल गुजरे थे कि मौसी फिर से मेरे कमरे में आई थी और मुझे सोता पाकर बड़ी एहतियात से मेरी कमीज़ उठाकर देखा था कि मैंने तेल लगाया है कि नहीं। मेरी नाभि पर तेल लगा देखकर मौसी ने इस पर और तेल लगा दिया और कमरे से बाहर निकल गई। मैं खामोशी से अपनी जगह पर पड़ी रही। रात धीरे धीरे से गुजर रही थी तभी मेरी आँखों ने जो देखा था मुझे इस पर यकीन नहीं करना चाहिए था और मेरे सांस सीने में रुक कर रह गए थे। ये सब देखकर और सुनकर मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। जो मैं सुन चुकी थी वे सच था। ऐसा कैसे हो सकता है लोगों के इतने चेहरे होते हैं। मैं साथ ही हैरान रह गई थी। मुझे समझ आई थी कि मेरे पिता मुझे यहाँ आने से क्यों रोकते हैं। मेरे ज़हन में पिता की सारी बातें गूंज रही थी। इनके चेहरे की फ़िक्र और परेशानी मुझे अब समझ आई थी। मैं इनको कितने कड़े परीक्षा में डाल आई थी और इसे कमरे में लेकर आई। देखो अफ़ज़ल, तुम रोज़ यहाँ इसके साथ होते हो तो अब तक ये हमला क्यों नहीं हुआ था। मुझमें अब सब्र नहीं रहा था। जल्द तुम अपना काम करो मुकम्मल, ताकि इसकी शादी तुमसे करवाकर मैं वो दौलत हासिल कर सकूँ जिस पर इसका पिता और ये अकेले हक जमाकर बैठे हुए हैं। मेरी बहन के मरने के बाद इसके बाप को चाहिए था कि इसके हिस्से की जायदाद मुझे दे देते, लेकिन नहीं। अब सीधी उंगली से नहीं निकलना तो उंगली टेढ़ी ही करनी थी मुझे। वे मुस्कुराहट सजाकर बोलती कमरा बाहर से बंद करती जा चुकी थी। मैं झटके से उठ बैठी थी कि मुझे उठते देखकर अफ़ज़ल को पता लग गया था कि मैं सच जान चुकी हूँ, इसीलिए उसने भी खामोशी से सर झुकाकर मुझसे ये सच बता दिया था। ये इसकी माँ ने करने को कहा था कि इसने आज तक मुझे हाथ तक नहीं लगाया था।
वे तो बस अपनी माँ की वजह से यहाँ रात गुज़ार कर चला जाता था, इसीलिए मेरी इज़्ज़त महफ़ूज़ रही थी। इसका मतलब साफ़ था कि पिता को पहले ही मौसी की नीयत पर खोट नज़र आता था, इसीलिए वो मुझे यहाँ आने नहीं देते थे। मेरे यहाँ आने के बाद पिता को एक मीटिंग की वजह से दूसरे शहर जाना पड़ा था, लेकिन वे मुझे फ़ोन रोज़ करते थे। आज मेरा यकीन ही रिश्तों पर से उठ गया था। मुझे खुद से नफ़रत होने लगी थी। ऐसी औरत के लिए अपनी जान से प्यारे पिता से लड़ती थी, ज़िद करती थी। वे मुझे मना करते थे और मैं बेवकूफ़ की तरह से ज़िद बांधती थी और इन्हीं लालची लोगों के पास जल्दी चली आती थी। इनके लालच का निशाना बनने के लिए मेरी इज़्ज़त महफ़ूज़ रख ली है, वरना एक अकेले मर्द के साथ एक कमरे में मैंने कहाँ महफ़ूज़ रह सकती थी। मुझे अपनी मौसी से सख्त नफ़रत हो रही थी कि और वो इस कदर घटिया होंगी मैं सोच भी नहीं सकती थी। उनको ज़रा एहसास ना था इनकी भी एक बेटी है, वो खुद एक औरत होकर ये सब कैसे कर सकती थी। उन्होंने अपने चेहरे पर अच्छाई का नकाब डाल रखा था जो कि अब उठ चुका था। मैं दम साधे इसकी बातें सुन रही थी। मैंने हमेशा माँ की बात सुनी है मगर इन पर कभी अमल नहीं किया, इसीलिए मैं इनके मजबूर करने पर भी तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं कर सकता। माफ़ कर देना, मैं ऐसा नहीं चाहता था और ऐसा कर भी नहीं सकता क्योंकि मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करता हूँ। लेकिन मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। अगर शादी हो गई तो माँ कामयाब हो जाएगी। तुम शादी कर लो अपने जैसे किसी अमीर और अच्छे लड़के से। वे रुका नहीं था बल्कि कमरे से निकल गया था। इसके जाते ही मुझे बाहर से सरखोशी में बातें करने की आवाज़ सुनाई दी थी। मैं जल्दी से उठकर दरवाजे के पास गई ताकि इनकी बातें सुन सकूँ। न जाने कितने राज़ खुलने बाकी थे। मैं सुनी हो चुकी थी। रिश्तों का बहुत ही भयानक रूप मेरे सामने आया था। तुम कहीं हमें बेवकूफ़ तो नहीं बना रहे? तुम इसके पास जाते हुए अभी तक हमला क्यों नहीं हुआ? ये आवाज़ मेरे मौसा की थी जो हर वक्त मुझसे बेटी बेटी कहते थे, थकते नहीं थे। इनके मुंह से ऐसी बात सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। मेरे पिता जैसे मौसा को इस कदर गंदी ज़हनियात के मालिक थे, मेरा तो सर चकरा कर रह गया था। तुम्हारी आसानी के लिए इस लड़की की नाभि में बेहोशी की दवा मिलाकर लगाती थी ताकि तुम्हारा काम आसान हो जाए, मगर अफसोस है इतनी देर कर रहे हो। मेरे मौसा मुसलसल अपने बेटे को बातें सुनाते जा रहे थे और वो सर झुकाकर खामोशी से सब सुनता जा रहा था। हम ये सब तुम्हारे भले के लिए कर रहे थे। इस लड़की की सारी जायदाद बाद में तुम्हारी और काम आएगी ना। पागल इंसान, कुछ करो और जल्दी काम ख़त्म करो। इतनी जायदाद और फैक्ट्रियों के मालिक है ये लड़की, इसे हाथ से चाहे मत जाने देना बेटा मौसा मुसलसल बोल रहे थे। मगर अब मैं दरवाजे के पास से हटकर बेड पर आकर बैठ गई थी। कुछ देर ऐसे ही बैठी रही। फिर मैंने कुछ सोचकर अपने पिता को फ़ोन किया। पिता ने फ़ोन उठा लिया था। मैंने सारी बात एक एक करके पिता को सब बता दिया था और आखिर में मौसी के बेटे की वकालत भी करा दी और इतने अपनी माँ के लालच दिलाने के बावजूद भी मुझे नुकसान नहीं पहुँचाया था। मेरी सारी बात सुनते ही वो मुझ पर बरस पड़े थे। मैं खामोशी से इनकी बातें सुनती रही थी क्योंकि इस बार मेरी गलती थी। मुझे पिता मुझे अपने पिता की बात मान लेनी चाहिए थी। कुछ देर ही में पिता मौसी के घर पहुँच गए थे। उन्होंने मौसा मौसी को जी भरकर बेइज्जत किया था। मैंने भी पिता का पूरा साथ दिया। अल्फाज अच्छा इंसान था लेकिन पिता को जब ये रिश्ता मंजूर ना था। मैंने पिता को बहुत समझाया लेकिन वो ना माने और मेरी शादी कहीं और कर दी। अपने पति के साथ दूसरे मुल्क शिफ्ट हो गई थी। बाद में मुझे पता लगा था कि मौसी ने कितना घाटे का सौदा किया था। मुझे मौसी की सोच पर अफसोस हुए जा रहा था। जायदाद के लालच में आकर बेटे से भी हाथ धो बैठी थी क्योंकि मेरी शादी के बाद अल्फाज ये बर्दाश्त ना कर सका था और इसने खुदकुशी कर ली थी। इसकी माँ इसके गम में पागल हो गई थी जबकि मौसा खुद बिस्तर में जा लगे थे। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।